अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें।
ये बहुत लोगों की बहुत बड़ी समस्या Time Management है।
राइट।
मैं ऐसा समझाता हूँ कि Time Management इफ़ेक्टिव होना ज़रूरी है,
हम्म।
लेकिन पीसफुल एंड प्रोडक्टिव होना भी ज़रूरी है।
ओके।
इस तरह से काम नहीं करना है कि हम पागल हो जाए, स्ट्रेस बढ़ जाए। कम वक्त में ज़्यादा काम करना है। <clears throat> Everything in time and time for everything, ultimate maximum results in twenty four hours.
Okay.
हर चीज़ वो टाइम पे ख़त्म होनी चाहिए, हर चीज़ के लिए टाइम होना चाहिए और ट्वेंटी फोर आवर्स में ज़्यादा से ज़्यादा रिजल्ट आना। आपको भी भगवान ने चौबीस घंटे दिए, मुझे भी चौबीस घंटे दिए, प्राइम मिनिस्टर मोदी को भी चौबीस घंटे दिए, लेकिन आउटपुट ज़्यादा है।
बराबर। हम्म। बराबर। हम्म हम्म हम्म।
काम करने का तरीका है।
बराबर।
सबसे पहली बात तो ये एडमिट करना ज़रूरी होता है कि मेरा Time Management इम्प्रूव करने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म।
अगर वो आप एडमिट नहीं करोगे तो इम्प्रूव नहीं कर पाओगे।
हम्म हम्म हम्म।
मैं जानता हूँ, मुझे पता है कैसे करना है, सब कुछ जानते हो, मैं मानता हूँ, लेकिन इम्प्लीमेंट कितना होता है।
हम्म। ओके।
जो ज्ञान हमारे पास है जिसका उपयोग नहीं करते उसको अज्ञान कहते हैं, जिसका उपयोग करते हैं वही ज्ञान है, बाकी अज्ञान है।
ओके। ओके। हम्म
रॉकफेलर को पूछा गया कि आपकी संपत्ति कितनी है, तो उसने कहा कि मैं जो खाने पीने पे खर्च करता हूँ, मेरे घर वालों को देता हूँ, मेरे स्टाफ को देता हूँ, वो मेरी संपत्ति है।
हम्म।
इतना बड़ा बैंक बैलेंस है उसका क्या?
हम्म।
तो कि वो मेरी संपत्ति नहीं है, जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वही मेरी संपत्ति है।
क्या बात, क्या बात।
सो Time Management के प्रिंसिपल्स हम बहुत सिंपल है, जब ये बताए जाएंगे तभी लगता है कि उसमें कौन सी बड़ी बात है, मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन करते नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। बराबर।
सबसे पहले Time Management में जो मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रायोरिटीज़ है उसके ऊपर ध्यान देना है।
ओके।
स्टीफन कोवी ने बार बार बताया है, बहुत अच्छी किताबें लिखी है, उसमें उसने बताया है कि जो आज की प्रायोरिटीज़ है उसको शेड्यूल करो, शेड्यूल को प्रायोरिटाइज नहीं करो, जो तुम्हारी प्रायोरिटीज़ है उसको बराबर वक्त दे दो।
हम्म हम्म हम्म। बराबर। परफेक्ट। हम्म हम्म हम्म
दूसरी बात यह है कि जो शेड्यूल बनाते हैं उसको एडियर करो।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन हमको एक प्रकार का डिसिप्लिन पसंद नहीं है, इसलिए हम वो छोड़ देते हैं, तोड़ देते हैं, और जो डेली शेड्यूल बनता है उसको हम काम नहीं करते।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप बिजनेसमैन हैं तो नॉन रेवेन्यू जनरेटिंग एक्टिविटीज़ मत करो,
okay।
लो पे ऑफ एक्टिविटीज़ मत करो।
हम्म हम्म
मैं हमेशा मेरा कोचिंग क्लास में सीनियर मैनेजमेंट में सब समझाता हूँ कि जैसा आपके पास कोई काम आए
हम्म हम्म
तुरंत ये सोचो कि ये काम मैं किसको दे सकता हूँ।
ओके।
और अच्छे जो तुम्हारे पास स्टाफ मेंबर्स है उसका एक ग्रिड बना के, मैट्रिक्स बना के रखो और उसमें लिखो ये कम्युनिकेशन अच्छा इसका है, इसका Time Management अच्छा है, इसका राइटिंग अच्छा है, तो काम आपको पता चलेगा किसको दे देने का है।
हम्म हम्म हम्म
डेलीगेट करो, जितना हो सके इतना काम डेलीगेट कर दो।
ओके।
मेरे क्लाइंट ने मुझे बहुत साल पहले, अभी भी है मेरे क्लाइंट, बताया कि मुझे ऑफिस में इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ना है, I am overwhelmed with my responsibilities, काम बहुत ज़्यादा है।
हम्म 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 हम्म
तो आज हमने उनको जो बातें बताई वो इम्प्लीमेंट किया तो इकोनॉमिक्स टाइम पढ़ सकते हैं।
हम्म क्या बात, क्या बात।
उनके पास इतना वक्त है कि उन्होंने बहुत सारा डेलीगेट किया।
हम्म हम्म
और प्रायोरिटी का जो सिद्धांत है वो बहुत पावरफुल सिद्धांत है कि प्रायोरिटीज़ जो है उसको अटेंड करो इमीडिएटली, उसको इग्नोर मत करो, नहीं तो वो जो एक पोस्ट कार्ड से काम का हो, हो सकता है वो लाइटनिंग कॉल से करना पड़ता है, ऐसा बोला जाता है।
हम्म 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 बराबर।
बहुत साल पहले नाइनटीन थर्टीज़ में बेथलेहम स्टील प्लांट का C E O Charles, he was overwhelmed with the pending task.
हम्म hmm हम्म
तो उसने उस दिन उस वक्त का कंसल्टेंट आईवी ली को बुलाया
हम्म
और बोला कि आईवी I am, मेरे पास इतना काम है मैं ख़त्म नहीं कर सकता हूँ, क्या करूँ?
हम्म
तो बोला कागज़ पे बोला कि लिखो, आज तुमको जो पांच काम ख़त्म करने इंपॉर्टेंट है वो लिखो, उसका प्रेफरेंस नक्की करो, one two three four five.
हम्म हम्म
और बोला प्रेफरेंस नंबर वन का काम ख़त्म नहीं होता है तब तक दूसरा काम मत करो, टू का ख़त्म होता है जब तक तीसरा का मत करो, ऐसे वही ऑर्डर में जाओ।
हम्म हम्म हम्म
जाते जाते दरवाजे पे रुके और बोले कि चार्ल्स, अगर तुम इस तरह से काम ख़त्म नहीं कर पाते ना तो कोई और तरीका नहीं है।
हम्म हम्म
छः महीना चार्ल्स ने अपने ये प्रिंसिपल के ऊपर काम किया, उसके स्टाफ ने काम किया और उसके सारे काम ख़त्म हो गए, समझो बहुत कुछ रिजल्ट अचीव कर लिया।
हम्म
उस ज़माने में कहा जाता है कि आईवी ली को उसने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर का चेक दिया। ये प्रिंसिपल को twenty five thousand dollar principle कहा जाता है।
क्या बात।
कभी कभी ऐसा होता है कि हम काम करते करते कोई वक्त काम याद आ जाता है और फिर वो हमको परेशान करता है, तो वो काम को तुरंत एक शेड्यूल में लिख डालो कि मैं शुक्रवार को तीन बजे ये काम करूँगा, तो वो परेशान करना बंद कर देगा।
हम्म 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 हम्म
Schedule your priorities, adhere to your schedule religiously and work on it.
hmm hmm
और रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाइए।
हम्म
अगर आपके पास दस घंटे हैं तो आठ घंटे का बनाइए, दो घंटे को in case to do list के लिए रखिए और बफर के लिए रखिए।
हम्म परफेक्ट।
लेकिन Time Management करने से जीवन में स्ट्रेस कम होता है और ग्रोथ होता है, दोनों अच्छा Time Management से।
हम्म परफेक्ट। Thank you for watching. Don't forget to subscribe.